तो दोस्तों दिनेश कार्तिक IPL 2025 से पहले रिटायरमेंट की घोषणा कर दी है। IPL 2025 नहीं खेलेंगे, इन्होंने ये पूरी तरह से कंफर्म कर दिया है। इसके अलावा Royal challengers Bengaluru IPL 2025 के लिए चार बड़े खिलाड़ियों को रिटेन करने वाली है। तो कौन कौन से चार बड़े खिलाड़ी जिनको Royal challengers Bengaluru Retain करेगी, तो वहीं कौन कौन से वो प्लेयर्स हैं जिनको IPL 2025 से पहले Royal challengers Bengaluru release कर देगी। इस वीडियो में आपको रिलीज और रिटेन प्लेयरों के बारे में जानकारी मिलने वाली है। तो दोस्तों वीडियो रहने वाली है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, वीडियो में अंत तक बने रहना और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। वैसे दोस्तों आईपीएल से जुड़ी हर छोटी बड़ी अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो आइए चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं उन चार खिलाड़ियों के बारे में जिनको IPL 2025 के लिए Royal challengers Bengaluru Retain करेगी, जिनमें सबसे पहला जो नाम आता है विराट कोहली का, दूसरा जो नाम आता है मोहम्मद सिराज का, तीसरा जो नाम आता है Will Jacks का, चौथा जो नाम है वो है रजत पाटीदार। ये चार बड़े खिलाड़ी जिनको Royal challengers Bengaluru IPL 2025 के लिए रिटेन कर सकती है। वहीं अब बात करते हैं उन खिलाड़ियों की जिनको Royal challengers Bengaluru IPL 2025 से पहले रिलीज करे। खिलाड़ियों की लिस्ट में सबसे पहला जो नाम निकल कर सामने आ रहा है ग्लेन मैक्सवेल का। ग्लेन मैक्सवेल का प्रदर्शन IPL 2024 में उतना बेहतरीन नहीं रहा था, जिनके चलते इनको ये टीम रिलीज कर सकती है। वहीं नाम आता है दिनेश कार्तिक का जो रिटायरमेंट ले चुके हैं, नाम आता है फैफ डुप्लेसिस का, नाम आता है अनुज रावत का, नाम आता है एस प्रभुदेसाई का, महिपाल लोमरोर, करण शर्मा, Manoj Mayank Dagar, Vyshak Vijay Kumar, Akshdeep, Reece Topley, Himanshu Sharma, Rajan Kumar, Cameron Green, Alzarri Joseph, Yash Dayal, Tom Curran, Lockie Ferguson, Swapnil Singh और सौरभ चौहान। इन खिलाड़ियों को Royal challengers Bengaluru IPL 2025 से पहले रिलीज कर सकती है। हालांकि यश दयाल और स्वप्निल सिंह जिन्होंने IPL 2024 में काफी बेहतरीन प्रदर्शन किया था, जिनके चलते Royal challengers Bengaluru IPL 2025 के ऑक्शन में इन्हें रीबाय करके अपने स्क्वाड में शामिल कर सकते हैं। और IPL 2025 में यश दयाल, स्वप्निल सिंह एक बार Royal challengers Bengaluru के लिए फिर खेलते हुए नजर आ सकते हैं। तो दोस्तों आपको क्या लगता है, क्या Glenn Maxwell, Faf du Plessis को Royal challengers Bengaluru को रिलीज करना चाहिए? comment करके आप हमें जरूर बताएं। तो दोस्तों इस वीडियो में अगर आप वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thank you so much guys for watching this video.